हेलो Friends, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं फिर लेकर आई हूँ एक नई रेसिपी। ये जो आप देख रहे हैं, ये मैंने पकौड़े बनाए हैं। यहाँ पे मैंने आलू, प्याज, टमाटर, मिर्च और गोभी के पकौड़े बनाए हैं। वीडियो देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगा, अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा। ये पकौड़े की रेसिपी बहुत ही सिंपल है, आप इसे आसानी से अपने घर पे बना सकते हैं। तो आप देखिए कि पकौड़े कितने क्रिस्पी दिख रहे हैं और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो आप बिल्कुल मेरे मेथड से बनाइएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पकौड़े बनाने के लिए सबसे पहले मैंने दो प्याज लिया है, जिसको मैंने कट कर लिया है। आप देख सकते हैं, आपको ऐसी राउंड शेप में कट करना है। यहाँ पे मैंने गोभी लिया है, गोभी को भी अच्छे तरीके से कट कर लिया है। इसके बाद मैं तीन हरी मिर्च ली हूँ, जिसको मैंने बीच में कट कर लिया है। इसके बाद एक टमाटर लिया, जिसको मैंने गोला शेप में काट लिया है। एक आलू को मैंने अच्छे से छील करके राउंड शेप में कट कर लिया है। तो आपको ऐसे ही बिल्कुल पतले स्लाइसेस कट कर लेना है। पकौड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बेसन लिया है, जो वज़न में डेढ़ सौ ग्राम है। पकौड़े में डालने के लिए यहाँ पे मैंने कुछ मसाले ले लिए हैं। अदरक, लहसुन, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, काली मिर्च पाउडर, बेकिंग सोडा, धनिया और मिर्च पाउडर। इसके बाद मैं सारे मसाले को एक एक करके बेसन में डालूँगी। यहाँ पे मैं बारीक कूटा हुआ लहसुन डाल रही हूँ, अदरक, इसके बाद सारे मसाले और बेकिंग सोडा को मैं एक साथ बेसन में डाल दूँगी। तो यहाँ पे मैंने सारे मसालों को बेसन में ऐड कर दिया है। बेसन में ऐड करने के बाद मैं इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी हाथों की हेल्प से। आप चाहे तो स्पून की हेल्प से भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मिक्स करने से पहले इसमें नमक ऐड कर रही हूँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो मैंने यहाँ पे नमक भी ऐड कर लिया है। मैं इसे अब मिक्स कर रही हूँ। तो बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है, जिससे गांठ ना पड़े। अगर गांठ पड़ेंगे तो आपके पकौड़े ख़राब दिखेंगे और ख़राब टेस्ट में भी लगेंगे। इसके बाद मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद मैं उसे वाटर से अच्छे से उसका घोल बनाऊंगी। तो आपको धीरे धीरे करके बनाना है घोल। तो यहाँ पे अभी गाढ़ा है मेरा बेसन का घोल।
तो मैं इसे थोड़ा और पतला करूँगी। ध्यान रखें, आपको ज़्यादा पतला नहीं रखना है। तो यहाँ पे मेरा घोल बन के रेडी हो गया है। आप चाहे तो अदरक लहसुन को बारीक कूट के भी डाल सकते हैं, आप पीस कर भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कूट कर डाला है। इसके बाद मैंने एक कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो मैं इसमें पकौड़े को तलूँगी। तो लगभग ये गर्म हो चुका है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले गोभी का पकौड़े तल रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने सारे गोभी को बेसन में ऐड कर दिया है। ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है आपको। इसके बाद मैं एक एक करके तेल में डालूँगी सारे गोभी को और पकौड़े तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जितना स्पेस है मैंने सारे पकौड़े को एक बार में कढ़ाई में डाल दिया है। तो सारे पकौड़े तल रहे हैं। यहाँ पे फ्लेम को मैंने मीडियम हाई रखा है। इसके बाद मैं अच्छे से इसको पलट लूँगी दोनों साइड से, ताकि ये दोनों साइड से प्रॉपर सीख जाए। तो आप कलर देखिए, आपको थोड़ा सा और गोल्डन कलर का करना है। फाइनली मेरा पकौड़ा जो है रेडी हो गया है। तो आप कलर देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। अगर ये टिप्स आप फॉलो करेंगे तो आपके भी पकौड़े ऐसे ही क्रिस्पी बनेंगे। तो यहाँ पे गोभी के पकौड़े बनके रेडी हो गए हैं। अब मैं आलू के पकौड़े तलूंगी। तो इसी तरीके से मैंने आलू को भी एक एक करके बेसन में डीप करते जा रही हूँ और मैं ऑयल में इसको ऐड करते जाऊँगी। तो मैंने सारे आलू के पकौड़े को तेल में ऐड कर दिया है। मैं इसे अच्छे से पलट करके दोनों साइड से सेक लूँगी। फाइनली ये भी हो सक, हो चुका है। तो आप इसका कलर देख सकते हैं कितना अच्छा आया है। आप चाहे तो टिश्यू पेपर भी यूज़ कर सकते हैं तेल को एब्जॉर्ब करने के लिए। इसके बाद मैं यहाँ पे प्याज के पकौड़े तलूँगी। सारे कटे हुए प्याज को मैं बेसन में ऐड कर दूंगी और अच्छे से बेसन के साथ मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद एक एक रिंग आपको उठाना है और ऐसे तेल में डाल देना है। तो मैं यहाँ पे एक एक करके डाल रही हूँ, एक साथ बिल्कुल नहीं डालना है आपको। इससे पकौड़े जो होते हैं बहुत ही क्रिस्पी होते हैं। तो मैंने यहाँ पे सारे रिंग को ऑयल में ऐड कर दिया है और मैं इसे अच्छे से सेक लूँगी। तो देखिए फाइनली इसका कलर आ चुका है।
जैसा मुझे चाहिए था और ये बिल्कुल ही अच्छा वाला क्रिस्पी पकौड़े बन के रेडी हो गया है। तो यहाँ पर मेरे क्रिस्पी प्याज के पकौड़े बन करके बिल्कुल ही रेडी है। इसके बाद मैं यहाँ टमाटर के पकौड़े बना रही हूँ। अगर आपने पहले कभी ट्राई नहीं किया तो ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत ही औसम रिजल्ट आता है। टमाटर के पकौड़े बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो मैं यहाँ एक एक करके अच्छे से बेसन में डिप करने के बाद मैं उसे तेल में ऐड कर रही हूँ। तो मैंने सारे टमाटर के टुकड़े को बेसन में लपेट करके ऐड कर दिया है। यहाँ पे मेरा फाइनली बन करके रेडी हो गया। तो अब मैं फाइनली मिर्च तल रही हूँ। तो यहाँ पे मिर्च के भी पकौड़े बन करके रेडी हो गए हैं। तो जो मैंने शेयर किया, बहुत ही आसान रेसिपी है पकौड़े की। अगर आप पहली बार भी बना रहे हैं तो आराम से बना सकेंगे। तो आप देखिए यहाँ पे मेरे मिर्च, प्याज, गोभी, आलू और टमाटर के पकौड़े बन करके रेडी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे आपको मेरे वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आते रहेंगे। अगर आपने कभी भी पकौड़े नहीं बनाए हैं तो मेरे रेसिपी का उपयोग करके बनाइए। इससे पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे और टमाटर के भी पकौड़े को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर दिख रहा है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट।